कि फूल धरुका है कि खिक है कहां पर आपको चलू करना है पानी पात्व में यह जो फूल धरुक है आपका बैसिकली इसका मेगाल मेतला है इसका रॉ मेघ्लै हंकरी इसका आ्साम और मेघ्लै यह तो नोट इस जगे यहां पर सब से ज्यादा इसका raw material मिलता है और यह आपका और यह आपका जनौर्वर से लेके जनौरी फरवरी तक इसका cutting होता है और फिर उसमें sale out होता है और उस समय जो sale out होता है मालिजे 105 से लेके 115 रुपे केजी तक वहाँ से निकलता है चीज और उसके बाद जिसको भी मालिजे खरीदना है वो खरीद के आपने यहाँ पर श्टॉक कर लेता है और श्टॉक करके फिर बाद में मालिजे market में sale out करता है तो अभी present में अभी मालिजे इसका season नहीं है तो अभी वहाँ से जो seller लोग इसको sale करता है तो वो कम से कम आपका 140-145 रुपए पर कीजी के हिसार से sale करता है और minimum minimum जो इसको बेशता है यह लोग आपका 9 टन minimum order देना पड़ता है प्लस ट्रांसपोर्ट का जो 9 टन 9 से 10 टन हाँ हाँ इतना का order देना पड़ता है तो फिर वो लोग आपको raw material जो है वो प्रवाइट कर जयता है तो अगर आपको मालनीजे रौ मेट्रियल का चाहिए तो हम लोग एक काम कर सकते हैं हम लोग बिजनेस कंसल्टेंट हैं यह सारा काम हम लोग करवाते हैं मालनीजे वहां का local army का number प्रवाइट करवाना या इसके लिए brand बनवाना या और फीस चार्ज करते हैं सर्विस चार्ज काम के लिए यह भी भेज़ देंगे आपको और वहां के जो लोग है उन लोगों का number वगरा भी भेज़ देंगे आपको जैसा बात करके ठीक लगेगा तो उसके बाद फिर आप कोडिनेट करके अपना काम इस्टार्ट कर सकते हैं इस परल अच्छा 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 हाँ जी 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 शाहिए है देखे इवेस्मेंट होगा और अच्छा काम होगा तभी तो मानीजे रिटन होगा और रिटन होना भी चाहिए और ऑप्सेन है इस मार्केट में अच्छा कासा फिल्ड है चलता है हाँ उसमें देखे उसमें तोड़ा टाइम लगता है तो अच्छा बिजनेस मुनाता है इस ठीक है सर आप थोड़ा वाट्सप कर दिजिए बाकी डीटेल जो है मैं आपको शेयर कर देता हूं ठीक है जी आप अपना जगे का नाम कि कहां पर आपको करना है और लिक के बेश दिए कि जाड़ू का बिजनेस आपको श्टाक करना ह तो उसके लिए क्या-क्या लगता है क्या-क्या रोमेट्रियल लगता है कहां-कहां से मिल सकता है और क्या चीज लगता है सारा डीटेल में आपको शेयर कर देता है ठीक है जी ओके धन्यवाद